अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel locals with Dia. आज हम बनाएंगे पीनट चिक्की। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक बेकिंग कंटेनर ले लिया है, ये नॉर्मल बेकिंग कंटेनर है। आप किसी प्लेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी बर्तन का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस बर्तन प्लास्टिक का नहीं होना चाहिए। इसके अंदर ये मैं एक बटर पेपर लगा रही हूँ और फिर मैं इसको ग्रीस करूँगी ऑयल से। ये थोड़ा सा ऑयल डाल के मैं इसको ब्रश से अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। ये इस तरह से आप एक नॉन स्टिक फ्राई पैन ले लें। नॉन स्टिक नहीं भी हो तो चलेगा, लेकिन नॉन स्टिक होगा तो ज़्यादा बेहतर है। अब ये मैंने पीनट्स ले ली हैं और ये पीनट्स को ये जो उसका एक एक दाना है उसको दो दो हाफ में मैंने डिवाइड कर लिया हुआ है और इसको ये सारी ट्रे के अंदर मैं फैला रही हूँ। ये करीब हाफ कप के करीब मैंने चीनी फ्राइंग पैन में डाल ली है और ये इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, तकरीबन दो से तीन टेबल स्पून के बराबर मैंने इसमें पानी डाल दिया। फ्लेम ऑन है, शुगर मेल्ट होना शुरू हो गई है। वुड का चम्मच इस्तेमाल करें। नॉन स्टिक फ्राइंग पैन का हम इस्तेमाल इसलिए करते हैं ताकि ये चिपके नहीं, जलना ना शुरू हो जाए, अच्छे से मेल्ट हो जाए। इसको हम अच्छी तरह मेल्ट करेंगे यहाँ तक कि इसका कलर चेंज हो जाए, कैरमल कलर का ये हो जाए। लेकिन हम कैरमल तो नहीं बना रहे हैं, हम इसको मेल्ट करेंगे अच्छे से कलर चेंज होने तक। थोड़ा गोल्डन ब्राउन इसका कलर हो जाएगा। ये देखें कलर चेंज होना शुरू हो गया है। और थोड़ा बनाऊं, थोड़ा और ब्राउन करेंगे इसको। ये झाग जो बन रही है इससे पता चल रहा है कि हमारा ये शुगर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको डाल देंगे इसके ऊपर पीनट्स पर। गरम गरम को डालेंगे। ठंडा हो गया ये तो ये पैन में ही चिपक जाएगा, इसलिए इसको गरम गरम को डालेंगे। इस तरह से इसको थोड़ा फैला लेंगे सारे पे हिला के। और अब हम इसको ठंडा करेंगे कम से कम आधे घंटे तक, ताकि ये पूरी तरह ठंडा हो जाए और ये जम जाए, बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पे ये आ जाए।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक फौरी पहुंच सके और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। और वीडियो आपको यकीनन पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा।
ये चिक्की जो है वो ठंडी हो चुकी है और देखें पैन से कितने आराम से अलग हो गई है पेपर की वजह से। और ये देखें ये पेपर मैंने इसका पीछे से अलग कर लिया है, ग्रीस किया था इसलिए बहुत आराम से पेपर उतर गया है। और ये देखें कितनी अच्छी ये बन गई है। अब आप इसको इस तरह से भी खा सकते हैं और चाहें तो इसको क्रश कर लें और अपनी आइसक्रीम डिज़र्ट्स पे डाल के आप इसको खाएं। मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके अलावा मज़ीद किसी रेसिपी के बारे में जानना चाहते हैं, किसी होम रेमेडी के बारे में जानना चाहते हो तो भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।